Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली है बैंक ऑफ बड़ौदा में निकली हुई है, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सुपरवाइजर की रहेगी, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में रहेगी। यहाँ पे उन्होंने बता रखा है बैंक ऑफ बड़ौदा जो है इनवाइट करता है जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, अगर वो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सुपरवाइजर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। ये जो वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी। हरियाणा स्टेट में इन्होंने स्पेशली बता रखे करनाल रीजन के लिए रहेगी। देन यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अगर कोई एक्स बैंकर है तो उनके पास मिनिमम जो है थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए रूरल बैंकिंग में किसी भी नेशनलाइज बैंक में, और जो उनकी मैक्सिमम एज यहाँ पे उन्होंने बता रखी है सिक्सटी फोर ईयर्स तक हो सकती है। और जो यंग कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं उनकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन में मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएट होनी चाहिए। इसके अलावा उनको अच्छी कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। इक्कीस से पैंतालीस साल उनकी जो है एज ग्रुप होनी चाहिए। इन्होंने दो कंडीशन बता रखी है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक्स बैंकर के लिए ये है, जो यंग कैंडिडेट उनके लिए ये रहेगी। नंबर ऑफ वैकेंसीज उन्होंने बता रखी है टोटल जो है टू है, अम्बाला के लिए एक एंड पानीपत के लिए एक रहेगी। रेमोन्स्ट्रेशन ने बता रखी है पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार के बीच आपका रहेगा। कैंडिडेट को लिखे कि जो शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा जो भी उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होगी, जैसे यहाँ पे उन्होंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बता रखी है उसके बेसिस पे रहेगा, या फिर कैंडिडेट का जो एक्सपीरियंस रहेगा उसके बेसिस पे उन्हें शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। जो उनका रेशो रहेगा वन रेशो थ्री रहेगा। अगर आपको फुल डिटेल्स चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट को जाके चेक कर सकते हैं। लास्ट डेट जो दे रखी है एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने की पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस से पहले पहले आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर देना है। सेंडिंग एड्रेस यहाँ पे इन्होंने बता रखा है the regional manager bank of Baroda Karnal region regional office opposite depart debenture hotel Namaste Chowk Karnal Haryana one three two zero zero one. अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप ये इन्होंने ईमेल आईडी दे रखी है, इस पर आप जाके जो है चेक कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप इसके दूसरा Notification देंगे, जैसे ये कि इन्होंने शॉर्ट Notification दे रखा है, डिटेल Notification में जाएंगे तो यहाँ पे इन्होंने वही बता रखा है कि बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सुपरवाइजर की रहेगी, कॉन्ट्रैक्टर बेसिस पे रहेगी। ये जो वैकेंसीज इन्होंने बता रखी है पब्लिश हुई थी छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुई है। लास्ट डेट जो दे रखी है पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस पाँच बजे से पहले पहले आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज टू रहेगी अम्बाला एंड पानीपत डिस्ट्रिक्ट के लिए। यहाँ पे उन्होंने वही बता रखा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जैसे रिटायर्ड बैंक एम्प्लॉय के लिए उन्होंने बता रखा है एटलीस्ट उनके पास और रिटायर्ड बैंक एम्प्लॉय के पास एटलीस्ट थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए रूरल बैंकिंग सर्विसेज में। इसके अलावा रिटायर्ड क्लर्क या फिर उसके इक्विवेलेंट कोई भी बैंक ऑफ बड़ौदा के जिन्होंने पास की हो यहाँ पे तो वो भी अप्लाई, उनका अच्छा गुड रिकॉर्ड होना चाहिए। और जो मैक्सिमम एज इन्होंने बता रखी है रिटायर्ड बैंक एम्प्लॉयज़ के लिए सिक्सटी फाइव ईयर्स तक होनी चाहिए। और जो यंग के जो यंग यहाँ पे कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगे लिखे कि ग्रेजुएट होनी चाहिए। इसके अलावा उनकी कंप्यूटर नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, जैसे उन्हें M S office, email and internet की नॉलेज होनी चाहिए। हाँ, इसके अलावा इन्होंने स्पेशली बता रखा है अगर किसी कैंडिडेट ने M S C I T या फिर बी I T या एम सी या एम बी कर रखी है तो उन कैंडिडेट को यहाँ पे प्रेफरेंसेस दी जाएगी। इक्कीस से लेकर पैंतालीस साल के जो कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। और जो मैक्सिमम एज यहाँ पे इन्होंने बता रखी है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स तक हो गई। यहाँ पे आपका इन्होंने बता रखा है कि क्या क्या रहेगा, कॉन्टैक्ट का जो पीरियड है यहाँ पे ट्वेल्व मंथ का रहेगा जब भी, और लिखा है कि आफ्टर सिक्स मंथ के बाद रिव्यू वगैरह किया जाएगा, क्या क्या रहेगा। यहाँ जो रोब एंड रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बता रखी है क्या क्या आपकी रहेंगी।
Then payment इन्होंने बता रखी है जो फिक्स्ड यहाँ पे आपका जो है फिक्स्ड कंपोनेंट जो है फिफ्टीन थाउजेंड रहेगा एंड वेरिएबल कंपोनेंट बता रखा है टेन थाउजेंड रहेगा, इसके बीच में रहेगी। Then यहाँ पे इन्होंने इसका नेक्स्ट बता रखे है क्या क्या मॉनिटरिंग एंड रिव्यू, ये आपकी क्वालिफिकेशन वगैरह बता रखे है, इंटरव्यू प्रोसेस बता रखे है, जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसे आपकी क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के बेसिस पे शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। Then जो यहाँ पे रहेंगे उनको कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। भाई इन्होंने बता रखा है, लास्ट डेट बता रखी है पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस है। एप्लीकेशन फॉर्म आप अक्षर वन से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी इसकी इसकी हार्ड कॉपी आपने सेंड करनी है, यहाँ पे उन्होंने एड्रेस दे रखे है रीजनल ऑफिस करनाल में। अगर आप चाहें तो स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो कुरियर कर सकते हैं। लास्ट डेट इन्होंने बता रखी है पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस है। आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म उसके साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे अदर डॉक्यूमेंट उनको आपने सेंड करना है, उनकी हार्ड कॉपीज वगैरह। आपने जो एनवलप भेजना उसके ऊपर क्लियरली मेंशन होना चाहिए application for the post of BC supervisor on contract basis, ये स्पेशली लिखा होना चाहिए। इस एड्रेस पे आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये सेंड करना है। यहाँ पे इन्होंने आपका एप्लीकेशन फॉर्म बता रखे क्या क्या रहेगा, आपकी एडवर्टीजमेंट है ये कब पब्लिश हुई है, यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा था एडवर्टीजमेंट जो पब्लिश हुई है तो इसमें यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कौन सी डेट को ये स्टार्टिंग में, वो आपने यहाँ मेंशन किया, जैसे छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को हुई है। यहाँ पे लिख देना है कौन से रीज़न के लिए, वो आपने यहाँ भर देना है। यहाँ पे आपने अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटो लगा देनी है, कौन सी डेट डेट को था वो आपने लिख देना। I submit my application assign of business correspondent supervisor के लिए गिवन, यहाँ पे आपने डिटेल देनी है। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपना फुल नेम लिख देना है, यहाँ पे उनका फादर नेम या हस्बैंड नेम जो भी रहेगा एज पर उनके अकॉर्डिंग वो आपने लिख देना है। जेंडर लिख देना है, मेल फीमेल जो है वो आपने यहाँ मेंशन कर देना है। डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है जो आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में होगी वो आपने लिख देनी है। एड्रेस लिखना है यहाँ पे आप करंट अगर आप कहीं पे अलग रह रहे हैं वो लिख देना है, यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस आ जाएगा। यहाँ आपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे देनी है, जैसे मोबाइल नंबर आ गया, यहाँ ईमेल आईडी होगी, यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो जाएगी। जैसे आप अगर आप यहाँ पे यहाँ से इन्होंने बताया था कि अगर young employ young young candidate apply करना चाह रही है तो उनकी क्वालिफिकेशन जैसे ग्रेजुएट मांगी या फिर M S C I T या बी या फिर बी आई टी, तो आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग लिख दे। डिसेबिलिटी अगर कोई है तो वो आपने यहाँ पे लिख देनी है, if yes है तो आपने येस कर देना, अगर नो है तो आपने नो कर देना है। प्रीवियस एक्सपीरियंस जैसे यहाँ पे इन्होंने बैंक रिटायर्ड के लिए बता रखा था एम्प्लॉय के लिए कि थ्री ईयर का एक्सपीरियंस वो आपने लिख देना है। यहाँ पे आ जाएगा क्या है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन में, कौन से डेजिग्नेशन में था, कब से कब तक था। नेट टू प्रेफरेंसेस का नेम एंड एड्रेस मेंशन कर देना है। प्रेफर्ड आप कौन सी उसके लिए प्रेफरेंस यहाँ पे करना चाह रहे हैं, जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी थी अम्बाला, पानीपत या फिर कैथल करना, जो भी आपने है वो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे preference one, preference two, preference three भर देनी है। यहाँ पे कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप इसके साथ अटैच करना चाहते हो, जैसे इन्होंने कंप्यूटर के लिए बोला है कि उसमें प्रोफिशिएंसी, अगर आपने कोई ऐसा कोर्स किया हो तो आप यहाँ पे कह सकते हैं। Then यहाँ पे बता रखी है कि ये डिक्लेरेशन है कि मैंने जो भी इसमें इन्फॉर्मेशन भरी है मेरी अकॉर्डिंग सही है, कहीं पे भी ऐसा लिखा मेरे कैंडिडेचर को कैंसिल किया जा सकता है, डिक्लेयर करता हूँ कि हाँ ये वही है। Then यहाँ पे आपने अपने सिग्नेचर कर देने हैं, यहाँ पे कौन से प्लेस है एंड कौन सी डेट को भर दें, वो कर देनी। यहाँ पे भी आपने अपनी एडवर्टीजमेंट की डेट भर देनी है। देन यहाँ पे आपने जो इनक्लोज करनी है, जैसे आपके Aadhaar card and PAN card की कॉपी आपने इसके साथ इनक्लोज करनी है। आपका करंट एड्रेस जो है, if current, अगर आपका करंट एड्रेस जो आपके आधार वाले एड्रेस से अलग है तो आपने उसकी फोटोकॉपी सेंड करनी है। आपकी क्वालिफिकेशन की टेंथ ट्वेल्थ एंड जो भी रहेगी, आप प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में आपका एम्प्लॉयमेंट का प्रूफ है, वो सारे आपने इसके साथ अटैच करने हैं। तो ये आपका पूरे का पूरा आपका यहाँ से आप अपना जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है बैंक ऑफ बड़ौदा की, यहाँ पे आप इसके करियर सेक्शन में जाएंगे, देन यहाँ पे करंट अपॉर्चुनिटीज़ में जाएंगे, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आ जाएगा बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंस सुपरवाइजर। यहाँ पे बता रखे appointment of business correspondence supervisor on contract basis in Karnal region में, डिपार्टमेंटल करनाल लोकेशन में रहेगी। देन लास्ट डेट जो दे रखी है पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस है। वैकेंसीज जो है टोटल टू है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ये ओपन हो जाएगा। देन यहाँ पे इन्होंने अगर आपको डिटेल एडवर्टीजमेंट चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी की पूरी डिटेल आ जाएगी, कौन सी डेट को पब्लिश हुआ था, कौन से एड्रेस पे सेंड करना है, कौन सा जो भी आपको यहाँ से इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा भी जाके जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको एक जस्ट आइडिया चाहिए कि हाँ क्या एडवर्टीजमेंट थी क्या है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। लास्ट डेट जैसे इन्होंने बता रखी है कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस है। जो भी शॉर्टलिस्ट रहेंगे उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। सैलरी जो उनकी पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार के बीच रहेगी। टोटल टू वैकेंसीज है। जो यंग कैंडिडेट है उनकी जो एज है इक्कीस से लेकर पैंतालीस। ये जस्ट इन्होंने एक आइडिया बता रखा है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। एप्लीकेशन परफॉर्मा जो भी इसका रहेगा वो आप यहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने पूरा का पूरा बता रखा है, जोन जोन से भी डॉक्यूमेंट वगैरह सेंड करने हैं वो बता रखे हैं। अगर आप चाहे तो स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो यहाँ पे कुरियर भी कर सकते हैं। सारे इन्होंने बता रखे हैं। अगर कुरियर करना है, स्पीड पोस्ट करना है, या फिर अगर आप जो भी इन्होंने बता रखे हैं यहाँ पे कुछ भी चाहे तो वो कर सकते हैं। रजिस्टर्ड पोस्ट भी कर सकते हैं। लास्ट डेट पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस पाँच बजे से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है इस एड्रेस पे पहुंच जाना चाहिए।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।